आपके लिए गौड का जरूरी संदेश क्या है? कोई भी एक तस्वीर चुनिए नमस्कार दोस्तों जैमाता दीजाए श्री कृष्णा कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं आप सब खुश होंगे, सेहत मंद होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल में और आज आप सभी को बहुत-बहुत शुब कामना है छोटी दीपावली की आपके लिए जो टॉपिक लाए हैं बहुत इंट्रेस्टिंग है तो वीडियो में अंते तक बने रहे हैं ध्यान से सुनिए कहीं कोई चीज छूट ना जाए अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आपकी सारी सवालों के जवाब आपको इसी वीडियो में मिलेंगे आपको अपनी आखे बंद करना है इस वर से प्रार्थ ना करनी है कि वो आपको सही ऑप्शन चुनने में मदद करें फिर आपको अपना कोई भी एक ऑप्शन चुन लेना है अपने मन को शांत रखके आई होप आपने चुन लिया होगा देखते हैं टेरो कार्ड आज आपको क्या मैसेज दे रहे हैं गौड की तरफ से आपको कौन सा जरूरी संदेश मिलने वाला है क्या कुछ बता रहे हैं टेरो कार्ड अगर आपने चुना है पहले नंबर की तस्वीर को और आप जानना चाहते हैं कि आपको जिंदगी में क्या कुछ मिलेगा और ईश्वर आपको क्या संकेत दे रहे हैं है जब भी गठना जीवन संकेत देते हैं प्रकृति में कुछ ऐसी घटना है अपको गटित होते हुए दिखती हैं जो फ्यूचर में मिलने वाला है या जैसा आपके साथ होने वाला है inject कि रह तो यहांए एसा भी है कि आपको गलत रास्ते जाने से बचाते भी हैं आपके constellation इंजल गाइडर होते हैं वो आपको बचाते हैं तो टेरो कार्ड बता रहे हैं कि आपको ईश्वर का एक जरूरी संदेश ये मिल रहा है कि आपको बहुत संभल के ऐसे लोगों से बच के रहना है क्योंकि आप बहुत एमोशनल हैं आप बहुत जल्दी दूसरों की बातों में आजाते हैं ऐसे लोगों से बचे हैं जो बहुत बातें करते हैं जो आपके सामने ऐसी तस्वीरें पेश कर देते हैं कि आप उनकी बातों में आ जाएं और फिर धोखा खा जाएं तो ऐसे लोगों के चक्कर में बिलकुल ना पड़ें सबसे पहले लॉजिक देखें कि क्या आ रहे हैं तो वहाँ पे emotion का कोई भी काम नहीं है practical होकर सोचें जीवन में अगर सफल होना है तो आपको practical होकर ही सोचना पड़ेगा तो आप अपने दिमाग का इस्तिमाल करें उस समय पे सही decision लें इश्वर आपको बार बार यही संकेत दे रहे हैं यही जरूरी संदेश दे रहे हैं कि आपको ऐसी लोगों से बचना है जो आपको दोखा दे सकते हैं किसी की भी बात में बहुत जल्दी आ जाते हैं आप और आ यखीन कर लेते हैं यह जमाना इतना सीधा नहीं है इतना सही नहीं है तो दूसरों की बातों में बहुत ज़्यादा ना है अपने धन रुपए पैसे से रिलेटेड कोई भी निर्णा अगर आप ले रहे हैं कोई बिजनिस इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो अपने घर के बड़े बुजुर्ग अनभवी लोगों से सलाम अश्वारा करें आई होप आपको समझ में आ गया होगा जै माता दी जै श्री कृष्णा अब बात कर लेते हैं सेकंड आप्शन की अगर आपने चुना है सेकंड नंबर के महरानी मातारानी के चरण और आप जाना चाहते हैं कि इश्वर की तरफ से कौन सा जरूरी संदेश आपको मिल रहा है तो दोस्तों हम आपको बता देते हैं कि मातारानी का आशिरवाद आपके उपर बना है इश्वर की तरफ से आपको यही संकित मिल रहे हैं कि आपको बहुत महनत करना चाहिए वासिल हो सकती है लेकिन आप बहुत आलत से कर जाते हैं अपने काम आगे की तारीखों पर टाल देते हैं आपको यह लगता है कि अभी बहुत समय है देखिए समय वही है कुछ लोग सका फूरा फायदा उठाते हैं भर पूर उसका यूज करते हैं और कुछ लोग बैठके बाते करके यहां वहां घूमने में अपना समय ब्यर्थ गवा देते हैं तो अपने समय को ब्यर्थ न गवाएं अगर सफलता चाहते हैं आप तो इस समय का सदुपयोग कर लीजिए बिल्कुल भी समय गवाएं न यह हम आपको इसलिए कह रहे हैं क्युकि आपका समय बहुत अच्छा चल रहा है जब आपके ग्रहे और सब कुछ आपके फेवर में हैं सारी चीज़ें और टेरो कार्ड यही बता रहे हैं कि सब कुछ आपकी पक्ष में हैं अब आप इस सही समय का उपयोग करें और आगे बढ़ें बड़ी सफलता हासि करें ऐसा यहां पर टेरो कार्ड बता रहे हैं मन में बिलकुल भी शंका ना लाएं मन में बिलकुल भी अविस्वास ना लाएं जब आप किसी परविश्रधा रखते हैं किसी भी भगवान की भक्ति करते हैं प्रार्थना करते हैं उनसे तो आप ये विस्वास करें कि अब पर्समस्या का समाधान आपको करके देंगे इस तरह से आप अपने मन को द्रण संकल्प बना के रखें कि अब आपका मन डवा डोल नहीं होना है आपको बस अपने काम पर ध्यां देना है और कुछ भी नहीं सोचना है उमीद है दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा इस तरह से अगर आप सोचेंगे और अपने आपको पॉजिटिव रखेंगे फिर आप देखेंगे कि आपको बड़ी सफलता भी मिलेगी भविश्य में तो किसी भी काम को करते समय निगेटिव बिल्कुल ना होगो पॉजिट विचार-चालू हो जाते हैं और सफल होने की चांसेंगे वो कम हो जाते हैं तो आपको यही सोचना है कि आपको सफलता जरूर मिलेगी क्योंकि आपके साथ इशर हैं भगवान है आई हो पॉज़ में आ होगा चैनल पर ना हैं तो सबस्क्राइब कर लीजिए लाइक करें श फ़र्ड नमबर की अगर आपने चुना है नमबर थरी तस्वीर को और आप जानना चाहते हैं कि इश्वर का क्या संदेश है आपके लिए गौड आपको कौन सक आइडेंस दे रहे हैं देखे दोस्तों गौड यही कह रहे हैं कि जीवन में सब कुछ हासिल कर सकते हैं सब साथ होना सबसे ज़्यादा जरूरी है तो आप अपने रिष्टों को संभाल कर रखें कहीं न कहीं आप रिष्टों की अंदेखी कर देते हैं माता पिता जो बातें कहते हैं वो आपको समझ में आती नहीं और शायद आपके बीच में अंडरस्टेंडिंग की कमी है तो परि कि आप सही कर रहे हैं या नहीं इस तरह से आप अपने काम की शिरुवात करें बड़े बज़ुर्बों के आसिरवात के साथ क्योंकि कहीं न कहीं टैरो कार्ड बता रहे हैं कि आप इस चीज की अंदेखी करते हैं आप बड़ों का कहना नहीं मानते हैं आप किसी को भी उतना रिस्पेक्ट नहीं देते जितना देना चाहिए अपने एहंकार को इतना बड़ा मत कीजिए दोस्तों कि किसी और के सामने जुकने में तकलीफों बुरा लगे देखिए जो हमारे बड़े बुचुर्ग हैं जो अनभवी व्यक्ति हैं अगर आप उनसे सलामसवरा करेंगे उनका आशिरवाद लेंगे किसी भी काम को करते समय तो वो आपको सही मार्ग दर्शन देंगे बाहर के खोई भी आपका इतना हित्यसी नहीं हो सकता है जितने आपके भर के लोग हो सकते हैं मन में दर्ण संकल्प करें और आगे बढ़ें अपने जीवन में इश्वर आपको यही कह रहे हैं कि आपका मन बहुत जादा डावा डोल होता है आप एक decision नहीं ले पाते हैं कभी आपको ये काम अच्छा लगता है कभी आपको बो काम अच्छा लगता है तो मन को इस्थिर करें आपको meditation करना है I hope आपको समझ में आ गया होगा तो आपने मन को भी इस्थिर करें इसके लिए meditation करें इश्वर पर पुरत भरोसा रखे पुरी स्रद्धा और भक्ती रखें जतना हो सके उतना दान पुन्य करें दान पुन्य करने से कभी भंडारे खाली नहीं होते इतना आप याद रखें जतना आप दान करेंगी उसे कई गुना ज़्यादा होकर आपको वापस मिलेगा उम्मीर है आपको समझ में आ गया होगा तो दोस्तों अपना ख्याद रखिए और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके शेयर कर लीजिए साथी कमेंट बॉक्स में जैमाता दी जैश्री कृष्णा लिखना बिल्कुल ना कुले है मिलते हैं अगले वीडियो में जैमाता दी जैश्री कृष्णा